प्रिय विद्यार्थी, जो भी छात्र 2024 में बोर्ड की परीक्षा देने वाले हैं और क्लास 10th के स्टूडेंट हैं, उनकी हिंदी की परीक्षा 22 फरवरी को होगी। तो हिंदी की परीक्षा में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये होता है कि जीवन परिचय। जीवन परिचय हर साल आता है और बहुत सारे बच्चे कन्फ्यूजन रहते हैं हर साल की मतलब कौन सा जीवन परिचय याद करके जाएँ, क्योंकि एक जीवन परिचय आता नहीं है। बहुत सारे चैप्टर हैं और हर चैप्टर के अलग अलग लेखक हैं, तो किसका किसका वो तैयार करके जाएँ। तो देखिए, जो 2024 में बोर्ड के पेपर में जो बदलाव हुआ वो क्या हुआ है, जीवन परिचय भी आएगा, उनकी प्रमुख रचनाओं का नाम। देखिए, जीवन परिचय लेखक का यहाँ पे कवि तीन दो पाँच नंबर का जीवन परिचय आने वाला है, यानी तीन नंबर जीवन परिचय लिखने पे और दो नंबर उनकी प्रमुख प्रमुख रचनाओं का नाम लिखने पे मिलेगा आपको। तो इस वीडियो में आपको लास्ट तक बने रहना। हम ये भी बताएंगे कि जीवन परिचय लिखना कैसे। 2024 की जो बोर्ड की परीक्षा उसमें भी बदलाव हुआ है कि जीवन परिचय लिखने का तरीका को भी बदला गया। ठीक है, बोर्ड बोर्ड ने यानी दिशा निर्देश दिया, अगर उसके अनुरूप आप नहीं लिखेंगे तो आपका नंबर कट जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं किसका किसका जीवन परिचय याद करके आपको जाना है। तो लास्ट तक इस वीडियो में आप बने रहिए। ठीक है, सबसे पहले हम आपको गद्य खंड का बताते हैं जीवन परिचय। तो कितने नंबर का जीवन परिचय आएगा? पाँच नंबर का। पाँच नंबर गद्य से, पाँच नंबर काव्य से, तो दस नंबर आपको मिलने वाला है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद, आप केवल दो लोगों का तैयार कीजिए। गद्य खंड में सात लोग हैं, सात को आपको नहीं तैयार करना, सात लोगों का, बस केवल किसका तैयार करिए, दो लोगों का। और पूरा हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि इन दोनों लोगों का अगर आप तैयार करते हैं तो पक्का इन दोनों लोगों में से कोई एक लोग आ जाए। ठीक है, अधिकतर संभावना एक दोनों लोग का आ जाए, लेकिन एक लोग का तो पक्का है आना ही आना है। तो आप आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद, इन दोनों लोग का अच्छे से पूरा तैयार कर लीजिए। ठीक है, आपको मतलब अब इसको लिखना कैसे, इसको भी अभी हम बता देते हैं। पहले अब काव्यखंड का भी बता देते हैं। तो ये हो गया। अब काव्यखंड में बहुत सारे चैप्टर हैं, लगभग ग्यारह चैप्टर हैं। ठीक है, तो ग्यारह लोगों का नाम है, आप ग्यारह लोगों का जीवन परिचय आप नहीं तैयार कर सकते हैं। इसके नाते जो मेन मेन है, जो बोर्ड में हर साल आते हैं, हमने पूरा पेपर को एनालिसिस किया है, उसके आधार पर हम आपको ये वीडियो बना के बता रहे हैं। ठीक है, तो सूरदास का तैयार कर लीजिए, गोस्वामी तुलसीदास का और महादेवी वर्मा का। आप तीनों लोगों का जीवन परिचय तैयार कर लीजिए, सूरदास, तुलसीदास और महादेवी वर्मा का। इन तीनों लोग का आप जीवन परिचय अच्छे से तैयार कर लीजिए। इन तीनों लोगों में से कोई एक लोग आ जाएंगे। और बोर्ड की परीक्षा में क्या होता है, आपको जीवन परिचय लिखने के लिए जब देता है, तीन लोगों का नाम देता है, तीन ऑप्शन देता है, तीनों लोगों में से किसी एक को लिखना रहता है। तो आप अगर इन तीनों लोगों का आप तैयार करके जाते हैं तो पक्का है कि पेपर में इन लोगों का नाम उसमें आया रहेगा और आप इसमें से लिख सकते हैं। अब बात आती है कि जीवन परिचय को लिखना कैसे, बोर्ड ने कैसे दिशा निर्देश दिया है। ठीक है, कुछ बच्चे एकदम सीधा सीधा जीवन परिचय लिखते हैं, जैसे देखिए किताब में लिखा है, देखिए गाइड है, यहाँ पे जीवन परिचय लिखा है, देखिए यहाँ पे लिखा है ना वेरी इंपॉर्टेंट, यानी तेईस में, बाईस में, बीस में, उन्नीस, अट्ठारह में पूछा है, तो सूरदास बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए यहाँ पे जीवन परिचय इस तरीके से लिखा है, यहाँ पे संक्षिप्त में परिचय दे दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से नहीं लिखना है आपको, मतलब किताबी भाषा वाला, ठीक है, नहीं तो आपको पूरा नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है। नंबर तो मिलेगा लेकिन पूरा नंबर नहीं मिलेगा। बोर्ड ने जैसे कहा उस तरीके से आप लिखेंगे तब जाके आपको पाँच में पाँच पूरा नंबर मिलेगा और जीवन परिचय लिखने पर दस नंबर पक्का हो जाएगा। देखिए इस तरीके से लिखना है आपको, ठीक है। वो प्रश्न संख्या छब्बीस पे मतलब आपके बोर्ड के पेपर में मिलेगा। और इस तरीके जिसका भी जीवन परिचय लिखना है, जैसे मान लीजिए हमने आचार्य रामचंद्र शुक्ल का लिखना, तो इस तरीके आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिख दीजिए। फिर उनका मेन मेन जो पॉइंट है, जन्म कब हुआ था, जन्म स्थान, पिता का नाम, मृत्यु, प्रमुख रचना, इतना आपको लिख देना है। और उनके बारे में कुछ अच्छी बातें भी लिख सकते हैं, एक दो पॉइंट, जैसे वो क्या थे, सर्वश्रेष्ठ निबंधकार थे, ठीक। इतना लिखने के बाद अब आपको लिखना है इस तरीके से जीवन परिचय, ठीक है। इतना ही लिखने पे आपको एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है। ये लिखने पे आपको कितना नंबर मिलेगा, एक नंबर। फिर इस तरीके से हेडिंग डालिएगा जीवन परिचय, इस तरीके से अच्छे से आपको उनके बारे में सब लिखना है, ठीक है। तो इसको लिखने के लिए आपको मिलेगा दो नंबर, कितना नंबर, दो नंबर। अगर आप इनका वीडियो चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी पड़ा, यूट्यूब चैनल पे भी पड़ा है, वहाँ से आप जाके इनको देख सकते हैं, ठीक है। हर मतलब जो मेन मेन कवि हैं, लेखक, उनका जीवन परिचय हमने डाल दिया, ठीक है। तो इसको अच्छे से देख लीजिए, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक। और उसके बाद आप यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ तक हो जाएगा। और फिर लिखेंगे कृतियाँ प्रमुख उनकी रचनाएं कौन थी, चिंतामणि, रसमीमांसा, हिंदी शब्द सागर, हिंदी साहित्य का इतिहास आदि। तीन चार आप लिख देंगे, इससे काम चल जाएगा, ठीक। इसी तरीके से आप जयशंकर प्रसाद का भी देख लीजिए, इस तरीके से जयशंकर प्रसाद का जन्म, जन्म स्थान, मृत्यु, प्रमुख रचनाएं, छायावादी युग के लेखक थे। मेन पॉइंट होगा, एक नंबर यहाँ मिल जाएगा। जीवन परिचय लिख देंगे इस तरीके से तो आपको कितना नंबर मिल जाएगा, दो नंबर मिल जाएगा, ठीक है। और फिर इनकी प्रमुख रचनाएं यहाँ पे हैं, ठीक है। इस तरीके से आपको लिखना है, तब जाके बोर्ड की परीक्षा में आपको पूरा पाँच का पाँच नंबर पूरा मिलेगा, ठीक है। अगर ये वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। फिर से हम आपको बता देते हैं कि केवल पाँच लोगों का आप तैयार करके जाइए, दस नंबर एकदम पक्का हो जाएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद, सूरदास, गोस्वामी तुलसीदास और महादेवी वर्मा, इन पांचों लोगों को आप अच्छे से तैयार कर लीजिए और जाइए पेपर में लिखिए, हंड्रेड परसेंट पूरी गारंटी है आपको फुल नंबर मिलेगा। धन्यवाद।